कि इस तरह कि सोच का हिंदुस्तान के सुर्सकिती में कहीं कोई जगह नहीं है कि कोई व्यक्ति जो है सोची नहीं सकता या केवल हम ही सोच सकते या पलावनालों भी सोच सकते कि इस तो दलीत है जो आदिवास यह वह वह राजा नहीं बन सकता क्या वह नहीं सकता यहांगी पाम नहीं कर सकता यह तो अधेस तो अधेवाणे वाला अपना नाम देने वाला आंपेड कर जी जो थे वह माहराश्य के ब्रह्मरत यह पहली बार आपने पूरे डिवेट प्राजिव एक मैं रुख जाई है ता प्राजिव मनु असमिर्थ में लिखा इस्त्री सुद्रों को सिचा देना ज्यान देना भल पेट भोजन न देना अशोख सिन्हा जी एक मैं रुख जाए ने जो ट्रांसलेट किया था उसमें लि इस मुल्क में इस एक मुझा जाई है बिर जाए एक मिस्टा जी देखे एक चीज से आप इंकार नहीं कर सकते कि एक ऐसा मुल्क है कि जब तक किसी मसले पर राजनीती करण ना हो पुलिटिशाइजेशन ना हो तब तक सुलूशन निकलता भी नहीं है किसान हो दलित हो यह क्या पश्च्च्वी संस्रेटी वाली थे जो रोग रहते हैं यह क्यों क्या है आप मुझे वताईए अम्बेड कर क्यों पादी उनको किस ने दी करना चाहता हूं मैं इस देश के जो गैर दलित गैर आदिवासी समाज है करना चाहता हूं कि आप अपने अपने समाजों को यह निर्देश दीजिए कि जो भी दलितों पत्ति आचार करेगा अधिवासी पत्ति आचार करेगा उसका समाज सब्सक्राइब अभी अभी यह डिमेट ट्रैक पर आया मैं बोल रहा हूं सर यह समाजी समस्या है कभीरदास के टाइम पर ऐसी समस्या है थी कभीरदास ने बहुत काम किया अब आपने वाकई में बड़पन की बात किया अब आप मुझे बाप बताई हो राम जी की और सिता जी की चादी हुई सबसे यादा विद्वान जो वहां पे थे पंड़त थे उन्होंने कुंड्रली मिलाई कुंड्री मिला का के असा योग सुंद अरे बिना योग का आप देगे पढ़िए ना आं तो बताइए ना आप पंडिकों की बात कर आओगा आए तो आप बुद्ध मनु से पहले आयों जी कैसा फिक आप अब अधा भी हुए थे मिश्रा जी के साथ में मैं इस डिवेट को खटर जब एक सुतीस मामले दलितों की खिलाफ आते हैं तो सवाल भी बड़े और कड़े खड़े होते हैं एक ऐसा मुल्क जहां पर दलित अंदोलन का जो तीवा फुले से लेकर के आज ताक एक बड़ा इतिहास रहा है एक ऐसा मुल्क जहां पर दलितों के खिलाफ दमन के मामले हर रोज लगबग 123 के आसपास आते हैं और वहाँ पर दलित ने जब घुट चड़ी कर ली तो पुलिटिकल कॉमेंटेचर मेरे साथ में मौझूद है कि कोई व्यक्ति जो है सोची नहीं सकता या केवल हमीं सोच सकते या फलावनालों भी सोच सकते अब मैं पुलिटिकल कॉमेंटेचर है ब्रामनिकल्स थाट कि कोई तो दलित है जो आदिवासी है वो सोचने का काम नही पार नहीं कर सकता यही तो ब्रहमनीकल थाट है और यह आप्शा बना रही है नहीं कोई नहीं कोई नहीं है जो एक मैंट तर पुछा था ठीक है संद की शाखा में कितने हरिजन जाते हैं तो इस दुर्शी से हम सोचते नहीं थे मगर वहां बहुत से लोग खड़े हुए और गांधी जी ने प्रसंसा कि इस बात की अब यह चलने वाला नहीं है इस मुगालशे में बसने वाले नहीं है अधिवासी बसने वाले नहीं है बटों की भाले यह चलने वाली नहीं है। चाहे अर्दव्यवस्ता कहीं चलने वाली नहीं है यह जितने भी सबसे पहले तो मैं बोलूँ जो यह घटना हुई है वह वाकही में निंदनी है और हजारों लाखों साल की जो हमारी परंपरा है इस तरह की सोच का हिंदूस्तान के संस्किति में कहीं कोई जगह नहीं है तो यह क्या पश्च्वी संस्किति वाली थे जो रोग रहते हैं यह क्यों क्या है आप मुझे बताइए एक महाराश के ब्रहमनत है जिसका नाम आज भी चाबादा यह हर चीज पर ब्रहमनों को किसी को कोशना बंद करिये मैं चिलाने के लिए नहीं आया हूँ आपकी तरह मैंने पहले बोला कि आज के डेट में ये जो तथा कतित अपने आपको कहीं के भी किसी भी पार्टी के वो विचारक और चिंतक हैं मैं एक चीज को अब्जेक्ट करता हूँ मैं बोलता हूँ वालमी की कौन थे अगर बोलते हैं कि बात एक नर्शांद रही है आप ये बता रहा हूँ आप में अंगुटा किसमे काथा जोड़ा चारे नाम से रहती है कि अब्जेक्ट करता है जोड़ा कर रहे हैं जोड़ा कर लिए तो उनको आगे बढ़ाने वाला अपना नाम देने वाला आमबेटकर जी जो थे हुआ मारास के ड्रामर ठे पुद्ध जिनको आप लोग मानते हो वह चत्री थे गट घात्या थे वह जोड़ा क्या थे आप हीकार इसले थे ने पर आपकास का वह देक हैं और कर वालबार्स पाले चार्ट का पान्य से जोड़ा क्या थे ज़िसां जाती कर टिपनी आपक्षोड दिजेए मिश्रा पांडे मत कीजे, ठाकुर बामन मत कीजे, एक न डुक जाईए, भारत में पिछरी जात के लोगे ऑन रुदूद्ट करके देट पर आते हैं आप दोना ही चुप हो जाए एगा बुद्ध मनु से पहले आये जाए जानी है नहीं आप पिदा भी हुए थे प похrhna पया इसक став क'll a box गूंवार्ज घुअ आपभशागी है मिष्जा जी आपको इख लगाद से को नहीं तर्थ सब्सकू से फाले हो की रचिक है पहुति हो से थ्रोस्ति बहा है चीख है रुख जाई हूँ मिष्जा जी रुचस़्ा जी हाँ रूख जाईए तीक है रूख जाईए तो के रही है और इस इंदन के राह जमा रहा है है एवडमे जबनाया है अगर आपने रह जल्व गया ठीक हो गया ि प्रीजि निपने और ङूछ सबस्की के अज है झीजिए ज़ें और ठीजिए तरह सोुँए उसके बाद मैं चाहते थे नहीं को चाहना आनिनाजिके पास बी जाऊंगा सावित्री फूले बिनझार करनी प्रदीब जी आप के पास भी आlas अभी हाल फिलाल में बहुत अच्छी नियूज आई थी क्यों प्रहमा के मंदिर में जाते हैं और उनको मंदिर में ने घुजनी दिया जाता है यह तो इस देश का समीदान है और उस पर किसी नहीं कोई आपस्ती नहीं करता यह जाएज हुआ अच्छी आप चिला रहे हैं इतना चिला क्यों रहे हैं अच्छी नहीं जाएगा अपने जाया अपने तर्क देतो रहा हूं आपको उनको सीडियों पर बिठा के पूजा कराई गई देखा गया तो नहीं उसके बाद जगनात मंदिर जाते हैं तो उनके साथ धक्कम की होती है इतने बड़े पद के साथ तो इतनी बड़ी गठना होती है दूसरी बात में बताना चाहता हूं आपको ब्रहमनों ने जो इस देश का बेड़ा गरक किया है अब आप मुझे बाह बताई हो र झाल कर आप बताई है अगे मिला थि रहा उफल्द कॉंडली मिला हि अगर आप को शादी होती है इना कुंडली मिलाये होती है पुछो जो जवाब भी दूगा क्या लेते मिले थे एक सब कर रहे हो ना उसके बाद जब सीता राम जी की शादी हो जाती है सबसे पहले उनको वनवास होता है उसके बाद भी सीता मैया को अपनी अगनी परिक्षा से गुजरना पर यह गड़ जोड जो है कंडवी मिलाने का सबसे बड़ा जो रीजन ये है अगर कंडली नहीं मिलाई होती कंडली मिलाई मैं निए बन धारी करता हूं रोग देता हूं आ है किसार जी एककम डूट जाहिए विर्या-दम डूच्वी है नाओ भास जी एक है मिश्रा जी एक में डुक जाएये मेरे डिवेट को दिरेल मत कीजिए इक मा डुक जाएये सिरोगा जा इए एक मा डुक जाएये मैं आप से ये सवाल पुछना चाहता हूँ कि प्रतीकों में दलित हर पार्टी के प्रतीकों में दलित होता है बाबा साथ भीमरावम बेटकर होता है सलकभीर होता है जोतीबा फुले होता है पेरियार होता है गाड़गे बाबा होता है है गुक्त होते हैं असल बात करने वाली पार्टी आज ता कोई क्यों नहीं रूई रुग जाईए अनिला जी मैंनोस आप से Android जी आपकी डिवेट समीशा बहुत बैलन्स होती है पर मुझे बहुत दुख हो रहा है किस प्रकार्ट से ये पीछे लडाई हो रही है और जाती सुचक नाम लेकर एक दूसरे को पर प्रहार कर रहे हैं यहां तो यह क्या है असेशन उड़ता ही तो है इंटॉलरेंस ही है एक अपने आपको दलिश में हो रहा है ना एक मैं तो बोलने दीजिए अगर एक महिला यहां पर बोलने दीजिए आप लो प्लीज भारती जी स में एड्मिशन्स हो रहे हैं आपको पते जो सीस्टी सीड्स होती है वो भी नहीं भर पा रही है बच्चों से कहां है आपका दलित प्रेम कितने बच्चों को आप पढ़ा कर गाइड करके आप आगे बढ़ाते हैं देखिए राजनिती करना छोड़ दीजिए और यह जो अ जवाब देने दीजिए अनिला जी ठीक तो कह रही है आप भी बाधिक बैस मुबाहिसे में चले जाते हैं वाक्शॉप सेमिनार सिंपोजियम में देख जाते हैं अगबार टीवी में देख जाते हैं लेकिन दलितों का उथान आप ने कितना किया अगर एक अटाक कर रहा है ब्रहमन पे और एक अपने आपको किसी तरीके से बचा रहे हैं कि नहीं पुरे नहीं हुआ है थाइब जाते हैं बुद्धान सर्व परी है गरीब दलित का बच्चा जो है उसको भी पढ़ लिक कर आगे बढ़ने का उतना ही अधिकार है और मैं कहती हूं ब्रामन ठाकर बनिया कोई भी हो वो गरीब है तो उसके बच्चे को भी उतना ही अधिकार है है कि वो पढ़ लिक कर आगे बड़े क्रिप्या करके इस लाइन पर सोचिए सबका साथ सबके विकास के बारे में सोचिए मत बाटिये जो लोग दलित की आवाज उठा कर राजवीती करते हैं गरेबान में जाके चाहे वो कोई सांसद हो चाहे वो दलित चिंतक हो हर चीज का ठीकरा एक चीज करता श्यार के नफर और सदा देते हैं क्या बुद्ध की यही शिक्षा थी मैं जानना चाहिए कि बुद्ध ने कभी ऐसा किया हो कि जाति विश्यक्त के पास अब रुग जाई अशुक भारती को जवाब देने दिजिए नाइम भाई उसके बा पंद्रभीस राजव में भी आपकी सरकार है मैं आपको छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि आज के दिन भी अपने सीमित साधनों से हम 30,000 बच्चों को रोज कंप्यूटर पढ़ाते हैं आपकी सरकार है नहीं पढ़ाती है ठीक है आप चाहेंगे तुम्हें 30,000 बच्चो अपने दिल्ली विश्व द्याले की मैं आप पर बताना चाहता हूं दिल्ली विश्व द्याले में केवल 66,000 सीथ हैं और वहां पर एप्लाई करने वाले साड़े चाहर लाख लोग हैं आपकी सरकार भी और पिछली सरकारे भी वो जिन गरीब जो बच्चे बारवी पास करते हैं उनको ये सुनिश्चित नहीं कर पाते कि हर बच्चे को रेगुलर कॉलेज में दाखला मिलना चाहिए उनको चुकि आप रेगुलर कॉलेज में दाखला नहीं दे सकते इसलिए अपर कास अपर क्लास के जो गरीब तो उनका अरेक्षन इकिलाफ कर देते हैं आप मुझे बताइए अगर साड़े-चार लाग लोग अप्लाई कर रहे हो साड़े-चार लाग जगह हो ने क्या कोई मारधार होगी कोई प्रक्रशित जीड़ा लेकि आप साड़े-चार लाग शीट बनाना नहीं चाहते हैं इस देश को तीन लाग तीन सो युनिवस्टी की ज़रूरत है आपकी सरकार केंद में राज्य में प्रदान मंत्री को बिए पारित कर दें और मैं बताना चाहता हूं इस देश को पांच लाग अधर श्कूल में अध्यापों की ज़रूरत है युनिवस्टी किसी बनी है कि मैं दो आपकी बनी है वो सरकारे का रहे हैं और सरकारी स्कूलों में अध्यापक नहीं है तो मेरा समझ ऐसा है कि हमको यह सोचना चाहिए वह बनाएगी वो टीचर का पॉंट्मेंट भी लगातार कर रहे हैं अब आप सब लोग रुख जाईए समाजवादी पार्टी के नहीं था प्रदीप सिंग के पास में चलते हैं प्रदीप सिंग जी वीएस पी को भी दली तयार आते हैं बीजेपी को भी दली तयार आते हैं एक जमाने तक में कॉंग्रिस का भी वोट बैंक दलित परंपरागत तरीके से रहे हैं लेकिन आप लोगों को दलित हमेशा ही चुनाओ के वक्त में क्यों याद आते हैं समाजवादी पार्टी दलित साइकल चेतना यात्रा अगर आप निकालने चले चुनाओ के वक्त में निकालने चले दलित नेताओं को लुभाने चले चुनाओ के वक्त में लुभाने चले महागडबंधन बनाने चले चुनाओ के वक्त में बनाने चले और दलित वोट बैंक आज की तारीक में समाजवादी पार्टी को भी इतना ज़ादा क्रूशियल लगता है कि आप मायवती के साथ में गल्बहियां करते हुए भी चले दिखे चुनाओ तो भी 2019 में रहे और दलित चेतना रेली हमारी करस चार मेले से चल रही है जिले जिले पर चल रही है तो दलित चेतना रेली या संगठन की जोर भी काम है वो सिर्फ चुनाओ से जोर के मत देखिए संगठन का एक सतक प्रक्रिया है सगंठन चलता रहता है काम होता रहता है दलित चेतनानरली आज हो रही है इसके पहले हम लोग पूरे साल कम जगां 5 चाल अँगर हमारी सरकार नहीं भी रहती तो भी हम लोग वोग सड़कों पर देखते हैं समाजवादियों की यह पहचान रही हमेशा रही बात समाजवादी पाटे ने कभी दलितों की राजनेत के लिए कोई काम ऐसा ने किया कि दलितों को लुखाने के लिए समाजवादी ने सर्व समाज के लिए काम किया है और चाहे उपने पिछले सरकार के हमारे जो काम हुए उनको आप देख लिजिए अगर एक्सप्रेस बेकर निर्मान हुआ, मैट्रो तमाम बनाए गए यहां पर, कहिंजरो हस्पिटल बनाया गया, तमाम ऐसी चीजे हैं जिनको समाजवादी सरकार ने बनाया है, तो सिर्फ एक बर्ग विशेश के लिए नहीं बनाया गया है, लेकिन आज जो काम हुआ है, य हमारे कोमिंजी को राष्ट्रती के घोषिती आ गया, तो लगा कि दलितों में चेतना और दलितों में ऐक ऐसा उभार आएगा, जलित जागरूप हो जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि एक राष्ट पती, दलित राष्ट पती बनने के बाद, दलितों के उपर जितना उत इसलिए हम ये बार-बार क्या थें को फुनाने की बात हो पिसे नाम पर बेडकर कर tuhाम यह नहीं है नाम पर राजनीत Hahaha तो सारी चीज़ें अगर भर्चिंता पार्टी दलितों के लिए कर रही है तो दलितों में कहीं सुधार तो नहीं आ रहा है दलितों का जो उत्पुलन हो रहा है वो तो यसा इस्ति जारी है उनकी तो सवाल यह है कि आप अगर दलितों के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं तो सिर्फ दलित दलित और अमबेटकर का नाम इस तरह न लीजिए नमबेटकर का नाम की इस तरह बरगलाने का लोगों काम न कीजिए प्राश्चित प्राबलम यह नहीं है आपको बोलना चाहता हूं देखे मैं बोलता हूं सत्तर सालों में सरकारे रही है मतलब आजादी के बाद की बात करूं हर वर्ग से हर समास से नेता रहे हैं सवाल यह है कि सब कुछ होने के बाद जो कमजोर थे किसी भी जाती विरादरी क जो किसी प्राबलम में फसे थे आज सिती उनकी भी है सत्तर साल के बाद भी अगर यह घटना है हो रही हो तो इसका मतलब है कि परिस्तिती में कोई बदला नहीं हुआ है चाहे किसी की भी सरकार आई रही हो चाहे बीस्पी में बीस्पी की भी सरकार अगर रही हो तो वो भी यही बदल पाए है उसका रीजन है यह सरकार है और यह पॉलिटीशियन और पॉलिटिकल पार्टी छोटी सी चीज़ पे भी यह भुसेंगी वहां पे तो उसको पॉलिटीशाइज करेंगी ताकि उनके वोटों का धुरुवी करणों बीस्पी हमेशा चाहेगी कि ऐसे चीजो अब इस चीज़ से आप इंकार नहीं कर सकते कि एक ऐसा मुल्क है कि जब तक किसी मसले पर राजनीती करण नहों पुलिटिशाइजेशन नहों तब तक सॉलूशन निकलता भी नहीं है किसान हो गोटाला हो घपला हो जब तक राजनीती करण नहीं होता ना तक सॉलूशन निकलता भी नहीं है तक सहमत है आप इस बात से कौन से कास गंज की घटना हो रही है सर मैंने पहले ही बोला ना मैंने बोला हजारों साल से ऐसी घटना हो का हमारे सब्सक्राइब कोई अगर यह होता है तो यह निंदनी है और मैं खुलिया मैं इस देश के जो गैर दलित गैर आदिवाजी समाज है उनसे हाजोड की निवेदन करना चाहता हूं कि आप अपने अपने समाजों को यह निर्देश दीजिए कि जो भी दलित गैर अचार करेगा आदिवाजी पैसी अचार करेगा उसका समाज से बहुत काम किया अब आपने वाकई में बड़पन की बात किया है मैं बोलता हूं जिस गाउं में कहीं पे भी ऐसी समस्या होती है उस गाउं में जितने भी समाज रहते हैं दलित से लेके ब्रामर चत्री ठाकूर वैस से मुस्लिम जितने भी हैं उनके बुजूर्गों को अगर और मैंने ये जाएगा फिर ये मुद्ध बीएस प्रिका हो जाएगा तो ये मुद्ध विजेपी का हो जाया गा तो ये जी ये चीज है तो ये कॉंग्रेस की हो गई ये पहली बार आपने पूरे डिवेक्ट में तो करते हैं यहांपर पैटके पैनल में एक ही बात गहीए है आप इसको पुलिटिकली हाईजाइक का लिया जाता है उनके जो इशूज होते हैं वो भी पुलिटिकली हाईजाइक हो जाते हैं और इसी लिए में अएक दरशक का सवाल आया है कि 2019 में सावितरी भाई फुले को हाईजाइक कौन करेगा पुलिटिकली बहुजन समाज के आवाज को जदी उठा रही हूँ तो उस पर अगर मेरे प्रतिबंदित किया जा रहा है कि आप तो सरकार के खिलाब बोल रही है मैं तो सरकार के खिलाब नहीं बोल रही हूँ कि बहुजन समाद की जो आबादी है 85% सबसे ज़्यादा सोशल बहुजन समाद के साथ ने हो रहा है और ये जब ही बंद होगा जब भारत का संविधान लागू होगा भारत के संविधान लागू होने लेकर अब तक जो भी सरकारे वहाँ पहुंची है वह भारत के संविधान में दी गई कानून को लागू नहीं करती है इसलिए कि भारत के संविधान को नहीं मांती बलकि मनुआ स्मिर्थ को मांती है मनुआ स्मिर्थ में लिखा इस्तरी सुद्रों बिद्या ना देता हम इसनी होगै एक अरे उश्क्रशचे के निखा वह निए आपत है थितावार थे क्रेंटे माले भी तरिचे अeler भाइस खुड को शरड़ देने माले भी तरित छलिप और अभी ही इमारे भाइसामरे बोला रिखेए लुग जाने ता है उनका परिवार राजाधा था आज कि दॉद्ध डाया दान तरह नीजिक जाई खहिए एक नो डूक जाए एक नो डुक जाईये थाहिए अफ्लेश के जाता हो जाता हुए तूब सो रछिए अपजिया झाता है जाता है यह श्वार्याद की दु साथ ये बाई पूले कर रही है कि इस देश में जो भी सत्ता चला रहा है वो मनुस्मिती पर यकीन करने वाला मनुवादी सोच के लोग है बतार आरेसस विचारक आप कमानना क्या है और साथ ये भी बताईएगा आप मनुवादी सोच के साथ हैं इसके विरोध में चिंतन है कि राश्री समसेवक संग का चिंतन है कि इस देश में समविधान सरपर्थम है बाबा साथ भीमरा अमेदकर जी ने जो समविधान बनाया है वो देश में लागू है उसी के आधार पर सत्तर वर्सों से बिबिन राजमितिक दल साथन करते चले आए है यहां हम मनु को बिलकुल नहीं मानते हम भारती समविधान को समझते हैं कि वह एक उचित समविधान है और उसी समविधान के अंसार सासन को चलना चाहिए चलाना चाहिए और जो लोग अगर मानसिक रुप से दिवाजिया होगे जीजे यह कहते हैं कि केंडु खेत्र प्रांत विभाग लिए खंड मंडल ग्राम और शाखा क्या इस रश्नात्मक विवस्था में कहीं पर भी कोई दलित हैं मैं फिर से वही सवार करेंगा साथ सरसंघ चाल पुछा था बाद मैंध हैं पुछा था अधान फे सोचते ही नहीं पहली बात और मैं बता दूं आप से है कि मैं आप से बता दूं कि घर संघ्चन के हर अस्तर पर दलित है समाज के सभी वर्ग के लोग हैं प्रभास्षा में दलितों के लिए कोई संकल्प होगा संग मंडली में कोई संकल्थ होगा दलितों को ले करके देखे मैंने कहा कि हम जाती के आधार पर चिंतन ही नहीं करते हम ब्योहार रूप में दिखाते हैं कि हम चुआ चुट नहीं मानते और सभी लोगों से कहलवाया है हमने संतों से कहल वाया है कि छूआ चूट पाप है इस देश में अगर छूआ चूट पाप नहीं है तो कोई भी चीज पाप नहीं है और यही कारण है कि आप देखें धार्मी जो धर्म संसद बनी थी उसमें यह प्रस्ता पारित कराया गया काशी में काशी जोम राजा केहां स्वास करते हैं और सबरी कुम्ब हुआ गुजरात में बहुत बड़ा छे लात लोगे कठा हुए वहाँ पर समाज को सबको साथ ले करके कैसे चाहिए अंत में अशुक भारती जी कुछ कहना चाहते हैं आप नई भाई उसके बाद आपके पास आँगा अशुक जल्दी लेकि सबका साथ सबका विकास और जिसे सावीतरी भूले कह रही है कि इसके देश का समीदान घलत हातों में है वह सिफ और सिफ मैं आपको सिफ एक मिनिट ले लूँआ अगर आप देखिए राशिद भाई मेरे पाप पूरी लिस्ट है कि जो लोग चला रहे हैं उसमें एक भी त अलगल जी जादिक है अनिला जी जल्दी बोलिया जीराजी जल्दी बोली आए मैं कि यहां पर दो बात करना चाहते हूं अब जो आपकार जी और पर शुब्री आप सब्सक्राइब बहुत शुब्री आप सब्सक्राइब इस डिवेच में में साथ रहने के लिए अंत में राशिद वासर जाजनिती का एडिटोरियल स्टाइड सारुग जाईया हो गया आज यूप में दलित को घूर चडही करना इतना मुश्किल यों है अनिला जी अपर बीजेपी प्रवक्ता माफ की जैगा इला जी मैं बस यह पूछनाऱ हो की यूप में डलित की घूर चडही मूश्किल क्यों है बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए ये दुर्भागे पून है शरमनाक है इस प्रकार से अगर आज 21 सदी में और हमारे देश को जो 70 वर्ष हो चुके हैं स्वतंत हुए और उसके बाद भी ये खबर बनती है की खबर बनती है कि एक दलित दुल्हा जो है वो घोड़े पर बैठ कर अपनी बरात निकाल रहा है और वो खबर बनती है तो इससे ज़्यादा दुर्भागे पून कुछ होने ही सकता है और मैं इस चीज़ को नहीं न कार सकती कि हां कुछ जगे दबंग जो है वो बहुत जाती करने का प्रयास करते हैं परन्तु कानून जो है वो दलितों के साथ है और हमारे देश का कानून इतना कमजोर नहीं है तो मैं केवल इतना ही कहना चाहूंगी यहां पर राशिट जी जो राजनिती करते हैं दलितों के नाम की तो ऐसा तो है नहीं कि उस शेत्र को नी जानते हैं जिस शेत्र में या जिस जगह पर या जिस गाम शहर कस्वे में दलित रहते हैं उनसे उनका टच्च नहीं रहता है यह मौका देना बंद कीजे ना आप लोग ने बिलकुल मैं वोई किसी को भी नहीं देना चाहिए और मैं इतना ही कहना चाहिए हूँ राश्य जी कि ऐसा नहीं है कि यह जो दलित चिंता के जल दलित नेता जो बनते हैं अपने आपको किर्पया करके अपने अपने शेतर में य जिनता पार्टी की वो अशेयर करते हैं कि किसी के साथ भी जाती नहीं होनी चाहिए और मैं ऐसी जहांता का दलितों का सवाल है उनके साथ कानून खड़ा हुआ है तो उनको परिशान होने की कोई आवेश्यक्ता है नहीं है आप पूछ लेता है आप ही की पार्टी की हलागी सावित्री भाई फुले हैं बीजेपी की सांसद लेकिन नाम के साथ आजका लगता है नाराज बीजेपी की सांसद सावित्री भाई फुले जी क्या यूपी में दलित को डर लगता है पूछ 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 आज बहुत ही देनिये इस्तिती में है आप लोग टीवी रेडियो अकपार के मातिन से पढ़ने को सुनने को देखने को मिलता है कि बहुजन समाज का परिवार अगर वो घोडी पर सवार होकर के बराद जाता है तो उसको गोलियों से भून दिया जाता है बहुजन समाज का प्वेक्टिकर घोडियों से दुले बन करके बराद जाता है तो उसको मार मार करके उसको लोलोहान कर दिया जाता है यही नहीं पूरे प्रदेश भर में बहुजन समाज की इस्ति आज बहुत देनिये हैं आप लोग टीवी रेडियो अक्वार के मादम से देखने को पढ़ने को सुनने को मिलता होगा कि बाबा साब डाक्टर भीमराम बेदकर जी की परतिमा तोड़ी जा रही है जो भारतिस समिधान निर्माता है और बाबा साब डाक्टर भीमराम बेदकर जी की परतिमा तोड़ने वाले लोगों की गरपतारिया आज तक आखिर क्यों नहीं कराई गई कौन उनको बचा रहा है तो पूरे देश भर में और प्रदेश भर में बहुजन समाच की इस्थि बहुत ही देनिये हैं लगातार घटनाए घट रही है बहुजन समाच की बहुजन बेटियों की इजद के साथ खिलवार किया जा रहा है अगर वो थाने में जाते हैं अप्लिकेशन लेकर के अफ़ाजार लिखाने के लिए तो बहुजन समाच की अफ़ाजार भी नहीं लिखी जा रही है निरंतर घटनाए हो रही है इसी सित में मैं माम करना चाहती हूँ सरकार से कि भारती संबीधान लागू होना बहुत ही जरूरी है हमने तो देखा है कि भारत के संबीधान का धाचा तो लागू है लेकिन भारत के संविधान में दी गई कानून आज तक लागू नहीं किया गया अगर भारत का संविधान पूरे तरिके से लागू हो जाए तो देश में जो आज घटनाए घट रही है ये निश्चित रूप से इस पर रोक लगेगी और हम इसलिए मैं लगाता लोग समामे में बोल चुकी हूँ और मैं शड़क पर भी अंदोलन कर रही हूँ कि भारत का संविधान दुनिया के संविधान से सबसे बढ़िया संविधान भारत का संविधान है और जिस दिन भार्त का सम्विधान पूरी तरिके से लागो हो जाएगा उजिन भार्त में चिराग उठा करके भी आप तेरी भी ढूडेंगे लेकिन भार्त में गरी भी नहीं पाएंगे अशोग भार्ती दलिच चिंतक, सावित्री भाय पुले जी आप रही है सावित्री भाय पुले जी आप रही है अशोग भार्ती दलिच चिंतक मेरे साथ में मौजूद है अशोग भार्ती जी 1950 में जब हमने समविधानिक गनतंत्र को अपनाया था तब सामाजी, कार्थिक, राजनेतिक, शक्षनिक और धार्मिक रूप से बहिश्कृत जातियों के लोगों को मौलिक और कुछ विशश अधिकार मिले थे समविधान की कुछ धाराएं भी हैं जो उनके लिए कुछ अलग सी बात करती हैं 233, 332, 244, इनके मताबिक उन्हें राज देश और सानी निकायों में ततिनिधितु का अधिकार दिया गया और साथ ये भी कहा गया कि इन्हें कुछ और अलग विशेश तरीके से इन्हें सुविधाय दी जाएंगी और दलित इन्हें शामिल थे, क्या तब से लेकर के अब तक दलित अभी भी डरा हुआ है और इतना डरा हुआ है कि उसे घुर्चली करने में भी डर लगता है देखे ये जो अभी कासगंद की घटना हुई है, उस घटना से तो यही लगता है कि 6 महीने सरकार के साथ दलित समाज की लड़ाई हुई, मसला हाई कोट तक गया हाई कोट ने हाथ खड़े कर दिये, उसके बाद जाकर 6 महीने बाद भारी पुलिस फोर्स की उपसिती में वो घुर्चली हुई इस बात के लिए मैं ठाकर समाज को मुबारक बात देना चाहता हूँ, कि उन्हों की जो गंदी सोच है, उन्होंने समाज के सामने रगी कि मैं चाहता हूँ, ऐसी घटना है वो बार बार करें, जिससे लोगों को पता लगे कि उनका दिमाग कितना सड़ा हुआ, कितना गंदा और दलितों के प्रती विश्च से भरा हुआ है मैं लेकिन में कहना चाहता हूँ, कि हमारे जो, हमको यह समझना है, कि उत्तर प्रदेश के सत्रा सांसत भाजपा के हैं, जो शेडूर कास के डिग्रीज आते हैं, जिसमें सावित्री भाई फूले भी हैं, अगर आपको तलवे चाटने सब फुरसत हो, तो रिजाइन कर सत्रा लोग तो कम होगे, समाज पर बोश तो कम होगा, कम से कम समाज ये सबर कर लेगा, कि हमारे सांसतों ने कम से कम समाज पर अत्या चाब वे उसके लिए रिजाइन कर दिया, ठीक है, सावित्री भाई फुले जी, यहाँ पर आशोग भारती बहुत ही जागरूग दलेच चिंतक है, उन्हें ही कोट अनकोट मैं कर रहा हूँ, यह मेरे शब नहीं है, यह मैं उन्हें ही कोट अनकोट कर रहा हूँ, कि सत्ता के तलवे चाटने वाले कई ऐसे नेता हैं, जो कि दलेच बिरादरी से आते हैं, और अपने ही महत्वा कांक्शाओं के लिए मुखालफत तो करते हैं, विरोध तो करते हैं, लेकिन पार्टी छोड़ नहीं रहे हैं, ऐसा क्यों? यह दलिच चिंतक का कहना है, जो यहां पर बैठे हुए हैं. मैं इनको बताना चाहती हूँ, कि यह जो रंग में कपहनी हुई हूँ, यह तथागत गौतम बुध का रंग है, और यह दो हज़ार साल पहले जब तथागत गौतम बुध जी आये थे, तो यह तथागत गौतम बुध जी की मैं अन्वाई हूँ, और तथागत गौतम बुध जी नहीं कहा था, बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय का अंदोलन, कि आज की तारिख में कौन सी यूपी की पुलिटिकल पार्टी है जो बहुजन हिताया बहुजन सुखाय की बात करती है सावितरी भाय ठुले जी बता दीजे किस पार्टी में अब आप जाएंगी किस पार्टी का टिकट मिलने वाला है 2019 में ये बता दीजे बीसपी से मायवती जी से बात हो गई आपकी पहले तो पूरी बात तो सुन ले दिजे आप पहली बात वान सुन लिजे जो प्रस्रिकिया उसका जबाब तो सुन लिजे पहले बीसपीस में आप आपक दे रहे हैं मैं बताना चाहती हूँ कि तथा अगत गौतम बुद्ध का प्रदीप सिंग जी एमारे साथ में लखनों से जुड़े हुए है प्रदीप सिंग जी दलितों के साथ असल इमानदारी किस पार्टी ने दिखाई है नमबर एक दलितों के हित की हर कोई बात करता है लेकिन दलित का हित और उन्हें सुरक्षित कोई क्यों नहीं रख पाता नमबर दो दलित के नाम पर असल सियासत कौन करता है और असल सियासी फाइदा कौन लेता है नमबर तीन और दलित की हालत किस सरह से सुधर सकती है क्योंकि आज की तारीख में उतरप्रदेश में 80 साल में किसी गाउं में पहली बार दलित ने घुर्चड़ी करने की हिम्मत दिखाई है पदीब जी नहीं ये परंपरा गोडशड़ी का हो सकता है उस गाउं में पहली बार हुआ हो यह हो सकता है लेकिन जिसने भी उसको रोकने का प्रयास किया वो निंदनीय है और मुझे लगता है कि जो आपने वावनगर इस तरह चाहें कि दलितों को आज भी दबाने की कोशिश की जाती है। लेकिन वो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक बर्ग एक जाति दारण दबाने की कोशिश की जा रही है। हमारे दलित चिंतक जो कह रहे थे। मुझे लगता है कि इसमेरे लोगों को को हैं कि अपने मानसिक रूप से जाग़रुप से ज़़ुने की ज़रुपत है. आज अगरुपता इस हद तक आ जाए और वह जागरुपता कहिं कि डलितों के अलावां और बर्ग में भी आनी चाहिए. कि कम से कम इस तरह की घटना ये और मुझे लगता है कि जब प्रधार मंत्री ये कहते हैं कि रोहित बेवुला की मरने के बाद कि मुझे बार लीजे लेकिन किसी दलित को न मारिये तो इस तरह की घटनाए उसके बाद भी हो रही है उसके बाद उना कांड हुआ दलितों को मारा गया उत्तर प्रदेश में दलितों को नंगा करके मारा गया विएस पी ने ता नहीं माबास भी मेरे रिखात हो रही है तो यह लगता है कि इक बाल में कहिन के कमी है जी दलित वोट बैंक की नाव पर बैच करके सियासी वाटरनी ना जाने कितनी बार माय उती जी ने भी पास किये लेकिन उसके वोट बैंक के नाम पर जम करके काड़ अगर सबसे ज़्यादा इस देश में किसी ने खेला तो मायवती ने खेला लेकिन दलित का भला वो कर क्यों नहीं पाई राशिद भाई 2007 से लेके 2012 तक बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही और उस सरकार में आपने देखा होगा कहीं भी किसी तरीका कोई वाइलेंस नहीं हुआ किसी भी दलित या मुसलिम या किसी भी वर्क के व्यक्ति को नाजाइस कहीं सताय नहीं गया यह आपने देखो और चाज्मानदsis दोलिया है कि कमशकम दलीतों पर अत् gwारा है उन्होंने माना क्योंकि सरकार उनकी है केंद्र में भी सरकार उनकी है रज्य में पर्णौरा उनकी है उसके बाप वजूद भी एक दलित को प्रडक्शन नहीं दे पार हैं वह स्कूड़ारे हैं स्स्क्र मना क देता है आप कौन हो उसको रोकने के लिए लेकिन पुलिस प्रटक्शन नहीं दी जाती इसमें सरकार की जो मंशा है वो बिल्कुल घलत है सरकार अगर चाहती तो उसकी गुड़ सुवारी से बरात भी चड़ती और बहुत आराम से हो सकता है लेकिन सरकार उन लोगों को पूर भार देता है वो गाये के उसके चक्मे और उसके बावजुदों के नेता ह आते हैं और उसको माला, से बिल्कुल उसका स्वागत करते हैं ऐसी गटना है जब इस तरी के से गटेंगे और नेता उन लोगों को पूरी, गटेंब को तो पूरी पिलकुल आजादी देगा कि 8721 बहुत उचा कर दिया, एक मुसल्मान को मार दिया, एक दलित को मार दिया, उसको वो इतना सम्मान दे रहे हैं, तो लोगों का होसला बढ़ेगा, ना के घटेगा, आप देखें, इसमें सबसे बड़ा सरक्षन अगर कोई दे रही है, तो बीजेपी गौर्मेंट दे रही है, बीजेपी जान बूच के मुसलिमों पे और दलितों पे अत्याचार जान बूच के करा रही है, यह इनकी मनशा है, अचा आपका ही कहना है कि मुसलिमों पे और दलितों पे जान बूच करके बीजेपी अत्याचार करा रही है, अनिला जी आप इसका जवाब जरूर देना च दलित एक बार फिर से इतना विश्वास आप लोगों पर कर पाएगा कि 17 सांसा चुन करके आपको दे दे देखिए सबसे पहले तो मैं सावित्री वाइफ फूले जी जो इतना सब कुछ बोल रही है सरकार के विशे में उनसे मैं उनकी बात का जवाब दूँगी और फिर अभी नईम अबासी जो ब्यस्पी से हैं उनका और फिर आपका बस 30 सेकंड दे दिजेगा सावित्री वाइफ फूले जी ना भी बहुत कुछ कह दिया कि सरकार ये सरकार वो भारते जिनता पार्टी से ही वो सांसाथ है भारते जिनता पार्टी नहीं एक गलत नेता है ये उसनाते इनको टिकेट दिया और ये मेंबर अफ पालेमेंट पनी पहली बात तो मैं इनको याद दिलाद हूँ, अभी अभी इनों ने भगवा रंग के विशे में कहा कि मैं गौतम बुद्ध की फॉलोवर हूँ, इसलिए रंग को धारन करती हूँ दो हजार वर्ष पहले गौतम बुद्ध आये थे और बुद्धिजम शुरू किया थे, दो हजार नहीं धाई हजार, तो जिस धरम को आप मानती ही, तो कृप्या करके उसके विशे में अच्छी तरीके से जान लीजे, समझ लीजे, और रंग जो है, वो किसी धरम से नहीं आइना होता है, तो और दूसरी बात ये है कि सावितरी भाई फूले जी ने ये बता दें, जहां से ये Member of Parliament है वहराइट से, वहाँ पर क्या दलितों की बरात निकल रही है कि नहीं निकल रही है, या वहाँ पी मार पीट हो रही है, इसका उतर देतें, अगर नहीं निकल रह है, तो ये अपनी बात को वापिस लें, अच्छा, अनलिया जी एक बात मैं समझ नहीं पाता, इनके लिए अनला जी, दूसरी बात ये लुका चिपी का सेल, बीजेपी और दलित सांसतों के लिए, जल्दी कंप्लीट कीजिए, उसके बात मैं पूछना है, ये चाहता हूना राशित जी ये वो लोगे जिन्हों ने अपने शेतर में काम नहीं किया है, और किस मूप पूरा आरोफ मर दिया, जाकर वोट मांगेंगे, मोजी जी ने लगातार बारंबार आरोफ आ गया है, तो सावित्री जी आप चुप बैठी है, मुझे बढ़ा अफ्सौत हो रहा है जानती है, अनिला जी क्या है, क्या है सिर्फ सावित्री बाई फुरे ही नाराज नहीं है, अनिला जी, सिर्फ सावित्री बाई फुले ही नाराज नहीं है, यश्वन सिंग नाराज, निलाम सोनकर नाराज, अंजुबाला नाराज, अंशल वर्मा, राम चंदर निशाद, हर कोई तो नाराज है, उधित राज वो भी नाराज, मिरे साथ एक जिन फॉल लाइन पर जुले हुए थ नाराज नाराज होए तो खोई करें, अच्छा, अरे मैं कि तो चार योजनाओ को ठालीजिए, धलितों से जुड़ी हुई योजनाओ को ठालीजिए, यह उत्तर निरे पाएंगी सावित्री बाई पूले की इनोंने कितना कारे किया अपने शेद्र में, यह वहाँ दूर भ वो क्या होगा, राजनितिक मौका प्रस्ती का जो तकाना होता है, पूलिटिकल टाइमिंग के सावित्री बाई फूले जैसे नहता को चोयता ही करेंगी, एक काम कर लेते हैं, संग विचारक अशोक सिनहा के पास में चलते हैं, अशोक सिनहा जी जहां पर रिश्वास की पैदा हो जाये करती है, और कहते हैं कि समाज के साथ में बीजेपी को जोडने का काम अगर इस हिंदुस्तान में किसी ने किया है, गली-गली महले-महले तो राश्रिय स्वयम सिवक संग ने किया है, आनुशांगीक संगठन के नाम पर आपके पास वनवासी कल्यान आश्रम है, विद्या भारती है, स्वदेशी जागरण मंच है, विशिंदु परिशद है, सेवा भारती है, राश्र सेविका भारती है, अकिल भारती विद्याती परिशद है, बजरंग दल है, लगू अध्योग भारती है, विश्र समवात केंद्र है, लेकिन उसके बावजूद भ कि वीजेपी पर विश्वास दलितों में पैदा करने के लिए RSS पिछले तीन-चार साल में कुछ कर क्यों नहीं पाया? राष्ट्ये संसेवक संग सामाजिक समरस्ता में विश्वास करता है और वो बार-बार कहता है कि पत्का अंतिम लक्ष नहीं सिंगासन चड़ते जाना सब समाज को लिए साथ में आगे है बढ़ते जाना सामाज में समरस्ता होगी तो भी सामाज आगे बढ़ेगा और ये जो छुआ छुट की भावना आई है ये दलिश शब्द ही बहुत पुराना नहीं है ये बारह सो वरशों की गुलामी के अंतरगत पैदा हुआ है और यहां कोई राजनितिक समस्या नहीं ये सामाजिक समस् इसे हम अंतियोदय कहते हैं अंतिम पायदान पर बढ़ेवे विक्ति का विकास कैसे हो इस दिसा में 1,60,000 प्रकल्ब सीधे सीधे चलाया जा रहा है शिक्षा के चिकिस्षा के और साथी साथ सामाजिक जागरन के और उनके उनर जागरन के अशोग जी, सह सम्मान, आपका एक तो बहुत सम्मान है पूरे प्रदेश में, पूरे देश में और मैं स्वयम भी, वेक्तिकर तोर से आपका बहुत सम्मान करता हूँ और चुकि आप बहुत इमानदारी पूरवक बात बोलते हैं, मैं कुछ नाम आपके सामने लेने जा रहा और चुकिए आप बड़े ओजस्वी वक्ता हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मैं सवाल करूँगा उसी का आप जवाद देंगे डॉक्टर केशव राओ, बली राम हेट गेवार माधव सदाशिव राओ, गोलवलकर मधुकर दत्तात्रे देवरस रज्जु भहिया, केय सुदर्शन, मुहन भागवत जी सर संग चाला कोई दलित क्यों नहीं हुआ अबी तक जी दिखे संग का जन्ब उनिसे पचीस में नापूर में हुआ संग को प्रारंब करने वाले डॉक्टर हेट गवार थे और निस्टरूप से जो कार करता बहुत दिनों से उस छेत्र में कार करते रहे संग चालक उसी दृस्टी से बनाया जाता है क्यों वह परिपक्व और मजह वे क्या कोई दलित परिपक्व सरसंग चालक बहुत से साल में मिला नहीं हाँ नागपुर तो दलितों की कर्म भूमी है अभी उस अस्ठान पर नहीं पहुंचे अच्छा सह सरकारवा अच्छा सरसंग चलाक चलिए ठीक है मान गया है सह सरकारवा इस बारे में विश्वास नहीं करता कि जाति क्या अधार पर चिंतन हमारा नहीं है अब आरा चिंतन है कि उस बारे में विश्वास नहीं है लेकिन दलित की बात इमानदारी से करने वाला अभी तक सामने नज़र नहीं आता वो चाहे कोई पुलिटिकल पार्टी हो या फिर कोई दलित चिंतन भी यहां पर बैट करके हो करके जाए दलित की बात इमानदारी से जब तक की नहीं जाएगी और तब तक दलित का असल में उत्थान होगा भी नहीं और ये बात हमेशा तथागत बुद्ध के वक्स से ही कही जाती रही है राशित रसे जागनीदी के इस एडिशन में इतना ही ना साही के दुश्मन ना सफेदी के दोस्त हमें आइना दिखाना है दिखा देते हैं नवस्ते में ऱ्रीस साही के दिखशके ओिखा देते हैं